Hello friends, welcome to my YouTube channel DP Educare. दोस्तों, आज हम लोग सोलहवीं सीरीज़ हल करेंगे और ये होगी सोलहवीं सीरीज़ अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन जो आते हैं, दस क्वेश्चन आते हैं प्रारंभिक परीक्षा में, उस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे और पांच सीरीज मिलेंगी आपको अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ पर अगर आप थोड़ी सी मेहनत कर लें, थोड़ा सा ध्यान दें, तो आपके दस के दस प्रश्न सही हो जाते हैं। ठीक है, आज कुछ हमने ऐसे ही कुछ कठिन शब्दों को लाए हैं जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे भी गए हैं, आगे पूछे जाने की संभावना है, बार-बार पूछे जाते हैं। तो कठिन कठिन शब्दों को आपको हम बताएंगे, बाकी आसान तो आप बुक से पढ़ ही लेंगे या जो हमारा नोट्स है वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो पांच सीरीज आपको मिलेंगी अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के। ठीक है, तो आज ये पहली सीरीज है अनेक शब्दों के एक शब्द के लिए और ओवरऑल देखा जाए तो ये सोलहवीं सीरीज़ है। ठीक है, बस एक या दो दिन में हम लोग जीएस की सीरीज़ भी प्रारंभ कर देंगे। बीस या पच्चीस क्वेश्चन आपको प्रत्येक सीरीज़ में मिलेंगे और ये विषय वाइज होगी, जैसे हिस्ट्री की, ज्योग्राफी की, पॉलिटी की, साइंस की, इकोनॉमिक्स की, करंट अफेयर्स की, ठीक है, यूपी स्पेशल की। तो लगभग हम लोग इसी तरीके से सारी सीरीज़ हल करेंगे। और जो कंप्लीट सीरीज़ है पीसीएस के लिए वो प्रारंभ हो चुकी है, उसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें आप जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप पर सीरीज़ चल रही है, तो उसके लिए आपको करना ही होगा। एक नंबर आपको देते हैं, six three nine three three five zero seven six nine, six three nine three three five zero seven six nine. इस पर आप टेस्ट सीरीज लिख करके Whatsapp कर दीजिए तो आपको पीसीएस वाली टेस्ट सीरीज के ग्रुप में जोड़ लिया जाएगा, जहां पर आपको दस सीरीज जीएस की, द पाँच सी सेट की और दस सीरीज करंट अफेयर्स की, पाँच यूपी स्पेशल की, जनगणना की, बजट की, ये सभी सीरीज आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। साथ में आपको कुछ मटेरियल भी दिया जाएगा। और RO/ARO के लिए तो RO/ARO 2021 के लिए जिसकी परीक्षा एक अगस्त को है, और कई लोगों ने पूछा कि परीक्षा होगी या नहीं होगी, तो परीक्षा एक अगस्त को ही होगी, आप लोग परेशान ना हो। पोस्टपोन होने के बहुत कम चांस हैं। तो RO/ARO के लिए जो सीरीज़ है वो पंद्रह जून से स्टार्ट हो जाएगी और पंद्रह जुलाई तक चलेगी, जिसमें आपको करीब चालीस सीरीज़ मिलेंगी। लगभग चार हज़ार प्रश्न आपको हम RO/ARO की सीरीज़ में उपलब्ध कराएंगे, जीएस के, हिंदी के, करंट अफेयर्स के, यूपी स्पेशल, बजट, जनगणना, ये सभी मिला करके। ठीक है, और नोट्स भी RO/ARO के लिए और पीसीएस के लिए लगभग सभी बनकर तैयार हो गए, लगभग क्या सभी बनकर तैयार हो ही गए हैं। History, polity, geography, economics, science, environment, UP special, जनगणना, बजट, ये सभी के नोट्स तैयार हो गए हैं। हिंदी का नोट्स तैयार हो गया है, अपडेट भी हो गए हैं सभी। तो आप लोग इसी नंबर पर six three nine three three five zero seven six nine इस पर Whatsapp कर दीजिए नोट्स लिख करके, तो आपको नोट्स वाले ग्रुप में ऐड कर लिया जाएगा, जहां पर आपको कंप्लीट नोट्स उपलब्ध कराए जाएंगे। ठीक है, पूरा बैच चल रहा है, उसमें आपको जोड़ लिया जाएगा। ठीक है, चलिए तो शुरुआत करते हैं फिर आज की सीरीज़ की। हम लोग सोलहवीं सीरीज़ लाते हैं।
टेस्ट सीरीज सोलह, सिक्सटीन। थोड़ा बड़ा कर लेते हैं हम लोग स्क्रीन को। चलिए, पहला क्वेश्चन है, जो पहले था पर अब नहीं है के लिए एक शब्द है। यानी जो पहले था लेकिन अब नहीं है तो उसके लिए क्या शब्द होगा? पूर्वज, अंत्यज, भूतपूर्व या अनागत। ठीक है, बताइए, दस सेकंड का समय है आपके पास। आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं और आराम से उत्तर दीजिए। एक साइड अपने उत्तर लिखिए, एक साइड हमारे उत्तर लिखिए और दोनों को मिलान करिए कितने आपके सही हो रहे हैं। हालांकि आप लोग की सही होने की दर काफ़ी बढ़ रही है, अब तो लोग उन्नीस बीस भी सही कर रहे हैं, काफ़ी लोगों को मैंने देखा है। लेकिन जो लोग अभी पंद्रह सोलह सत्रह पर अटके हुए हैं वो बढ़ाने का प्रयास करें। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, जो पहले था लेकिन अब नहीं है तो भूतपूर्व उसे कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। जो कठिनाई से मिलता है के लिए एक शब्द है, बताएं। जो कठिनाई से मिलता है उसके लिए एक शब्द कौन सा इस्तेमाल होगा? दुर्लभ, अलभ्य, अप्राप्य या अनुपलब्ध। इसके लिए एक शब्द होगा आपका दुर्लभ। ठीक है, जो कठिनाई से मिलता है वो कैसा होता है? दुर्लभ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसे जानने की इच्छा है के लिए एक शब्द है, ज्ञानार्थी, जिज्ञासु, जिगीषु या जिजीविषु। क्या आंसर होगा इसका? जिसे जानने की इच्छा है, और इसका आपका आंसर हो जाएगा जिगीषु। ठीक है, इसके लिए एक शब्द इस्तेमाल करेंगे हम लोग, जिगीषु। क्वेश्चन नंबर फोर पर आते हैं। जिसके पेट में माँ ने रस्सी यानी कि दाम, इसको भी कहते हैं, रस्सी को दाम भी कहते हैं, बांध दी हो उसे कहते हैं दामाद, दामाद इतर, दाम या दामोदर। यानी जिसके पेट में माँ ने रस्सी या दाम बांध दी हो उसे क्या कहेंगे? और इसका आंसर आपका हो जाएगा दामोदर। ठीक है, बहुत परीक्षा में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आते हैं। पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है। पीछे पीछे चलने वाला बताएं। अनुचर, अनुगामी, अनुवर्ती या अनुगमनीय। बताइए कौन सा विकल्प सही होगा? और इसका आंसर आपका हो जाएगा बी। पीछे पीछे चलने वाला क्या होगा? अनुगामी होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आते हैं। थोड़ा नपा तुला भोजन करने वाला वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द है। मितव्ययी, मितव्यय, मिताहारी या मितहारीन।
बताइए क्या शब्द होगा थोड़ा नपा तोला भोजन करने वाला? और इसका आंसर आपका हो जाएगा मिताहारी, ठीक है, यानी जो कम भोजन करता है, नपा तोला भोजन करता है। सेवन आते हैं, किसी प्रतियोगिता में विजयी होने पर दिया जाता है, उपयुक्त का, उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। यानी जब कोई प्रतियोगिता में विजयी होता है तो उसे क्या दिया जाता है? पुरस्कार, पारितोषिक, उपहार या प्रोमोपहार। प्रतियोगिता में विजय होने पर क्या दिया जाता है? तो आपको पता ही होगा कि पुरस्कार दिया जाता है। जब कोई प्रतियोगिता जीतता है तो उसे पुरस्कृत किया जाता है, पुरस्कार दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं, जहाँ लोगों का मिलन हो, एक शब्द के क्रम में सही विकल्प का चुनाव करिए। मेला, भीड़, सम्मेलन या सम्मिलन। बताएँ क्या होगा जहाँ लोगों का मिलन हो? और इसका आंसर आपका हो जाएगा सम्मेलन, ठीक है, क्या होगा? सम्मेलन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आते हैं, सख्य भाव मिश्रित अनुराग को कहते हैं, उपयुक्त शब्द का चयन करें। सख्य भाव मिश्रित अनुराग, प्रेम, स्नेह, सख्य भाव या प्रणय। नया शब्द है, आपने शायद पढ़ा भी होगा, कुछ लोगों ने नहीं पढ़ा होगा। और इसके लिए उपयुक्त शब्द होगा प्रणय, ठीक है। सख्य भाव मिश्रित अनुराग को क्या कहेंगे? प्रणय। और दसवें क्वेश्चन पर आते हैं, जो कानून के विरुद्ध हो उसके लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। वैधानिक, संवैधानिक, निरुद्ध या अवैध। क्या होगा इसके लिए एक शब्द जो, जो कानून के विरुद्ध हो? और इसका आंसर आपका हो जाएगा डी, अवैध। इलेवन पर आते हैं, शस्त्र क्या है? उपयुक्त शब्द का चयन करें। वह हथियार जो फेंक कर चलाया जाता है, वह हथियार जो हाथ में थाम कर चलाया जाता है, एक तरह की विद्या, इनमें से कोई नहीं। देखिए यहाँ पर दो शब्द होते हैं, एक अस्त्र होता है और एक शस्त्र होता है, ठीक है। जो अस्त्र होता है उसे फेंक करके चलाया जाता है, जबकि जो शस्त्र होता है उसे हाथ में थाम कर चलाया जाता है। जैसे आप बंदूक है, राइफल है, ये सब क्या है? ये शस्त्र हैं, ठीक है। और बम, ये सब क्या है? इस हथगोला है, ये सब क्या है? ये अस्त्र में आएंगे, ठीक है, क्योंकि इनको फेंक कर चलाते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, क्या हो जाएगा? वह हथियार जो हाथ में थाम कर चलाया जाता है शस्त्र कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर बारह, जिसमें संसार के प्रति मोह ना रहा हो, उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए। वीतरागी, शीतरागी, अनुरागी या रागी। जिसमें संसार के प्रति मोह ना रहा हो, क्या होगा सही शब्द? इसमें आंसर आपका हो जाएगा वीतरागी। ठीक है, जिसमें संसार के प्रति मोह ना रहा हो वीतरागी उसे कहेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आते हैं। आधी रात का समय, इसके लिए एक शब्द का चयन कीजिए, क्या कहेंगे इसको? आधी रात का समय, इसका आंसर होगा आपका डी, निशीथ। फोर्टीन पर आते हैं। जिसे बुलाया ना गया हो वाक्य के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है। जिसे बुलाया ना गया हो, अतिथि, अभ्यागत, अनाहूत या रिश्तेदार। बताइए क्या होगा इसके लिए एक शब्द? और इसका आंसर आपका हो जाएगा सी, यानी कि अनाहूत, जिसे बुलाया ना गया हो, बिना बुलाया आ गया हो, अनाहूत। फिफ्टीन पर आते हैं। रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान क्या कहेंगे उसे? पृष्ठभूमि, नेपथ्य, मंच पृष्ठ या गुह मंच। और इसका आपका आंसर हो जाएगा बी, यानी कि नेपथ्य, रंगमंच के पीछे का स्थान। ठीक है, यहाँ पे जहाँ पर रंगमंच पीछे जहाँ पर जो है लोग मेकअप करते हैं, अपने कपड़े कॉस्ट्यूम वगैरह चेंज करते हैं, तो उसे नेपथ्य कहा जाता है। ठीक है, दिशाएं ही जिनका वस्त्र हैं उन्हें कहा जाता है विश्वम्भर, दिक्पाल, दिगंबर या पैगंबर। दिशाएं ही जिनका वस्त्र हैं, क्या कहेंगे? आंसर आपका हो जाएगा सी, दिगंबर। जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ है, क्या कहेंगे उसे एक शब्द में? कन्यापुत्र, कानीन, अवैध पुत्र या कुमारी सुत। जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो उसे हम क्या कहेंगे? और इसका आंसर आपका हो जाएगा बी, कानीन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन पर आते हैं। पेट की अग्नि के लिए शुद्ध शब्द है दावाग्नि, बड़वाग्नि, जठराग्नि या मंदाग्नि। पेट की अग्नि के लिए यानी पेट में जलन होती है, जो आग एकदम से जलन सी होती है, उसे क्या कहा जाता है? इसमें कि पेट में आग उठ रही है तो उसे क्या कहेंगे हम? उसे कहेंगे जठराग्नि। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आते हैं। झगड़ा लगाने वाला मनुष्य एक शब्द में क्या कहा जाता है? जयचंद, शकुनी, विभीषण या नारद? ये तो आपको पता ही होगा। महाभारत आपने, महाभारत क्या बल्कि आपने जो भी पुराण वगैरह है ना, जो है सभी जो है इसमें एक शब्द इस्तेमाल होता है नारद, ठीक है। तो नारद ना मतलब बस वो झगड़ा लगाए और बस नम जो है नारद नारद चल कह के चल दिए, ठीक है। तो मतलब आप आप जो है लड़ते रहो झगड़ते रहो, वो अपना काम करके निकल लिए, नारायण नारायण कह के निकल लेते हैं। ट्वेंटी, जो किए गए उपकारों को मानता है के लिए एक शब्द लिखिए, कृतज्ञ, कृतज्ञ, कृतकार्य या अज्ञ। जो किए गए उपकारों को मानता है उसके लिए क्या शब्द होगा? उसके लिए शब्द आपका होगा कृतज्ञ, ठीक है। और जो किए गए उपकारों को नहीं मानता है उसके लिए क्या होगा? कृतघ्न होगा, ठीक है। दोनों शब्द तैयार कर लीजिए। जो उपकारों को मानता है वो कृतज्ञ, जो नहीं मानता है वो कृतघ्न होगा, ठीक है। चलिए, तो ये आपकी हो गई आज की पहली सीरीज अनेक शब्दों के एक शब्द के लिए। और अगली सीरीज भी आपको मिलेगी, मतलब डेली आपको एक सीरीज मिलती रहेगी और जीएस की भी स्टार्ट हम कर देंगे जल्दी ही, ठीक है। नमस्कार, धन्यवाद।